हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो जैक बोर्ड क्लास 9 का Registration शुरू होने वाला है 1 अक्टूबर से। आज ही 1 अक्टूबर है और आज से आप लोगों का शुरू हो गया है। आज तो अब इधर दशहरा का छुट्टी मिल चुका होगा, लेकिन जब स्कूल खुलेगा तब तुरंत आपको अपना Registration करा लेना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस न्यूज़ को पढ़ते हैं और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपका एग्ज़ाम किस तरीके से होगा। यहाँ पर पूरा एग्ज़ाम से रिलेटेड भी अपडेट दिया हुआ है। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो कुछ नॉलेज छूट जाएगा, फिर, अ, मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं। झारखंड अधिविद्य परिषद रांची वर्ग नवम सत्र 2022-24 के लिए पंजीकृत होने वाले छात्र छात्राओं के पंजीयन के संबंध में आवश्यक सूचना विज्ञप्ति 68/2022 एतद द्वारा राज्य के सभी कोटि के विद्यालयों के सत्र 2022-24 के वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले सभी छात्र छात्राओं, अभिभावकों एवं विद्यालय प्रधानों को सूचित किया जाता है कि उक्त परीक्षा हेतु पंजीयन प्रपत्र एवं वर्ष 2023 की नवम वर्ग की परीक्षा हेतु परीक्षा प्रपत्र को निम्न वर्णित शर्तों के अनुरूप लिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग जो शर्त है उसको, अ, देखते हैं यहाँ पर। उससे पहले आपका जो एग्जाम से रिलेटेड जो पॉइंट्स है उसको अच्छे तरीके से सुन लीजिए, और इसका रिटर्न चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर चेक कीजिएगा, वहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाएगा, वहाँ से भी आप धीरे-धीरे पढ़कर समझ सकते हैं। देखिए फर्स्ट पॉइंट है, वर्ग नवम की परीक्षा का आयोजन दो सावधिक परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा, ठीक है। दो टर्म एग्जाम होगा, टर्म 1 और टर्म 2। अब यहाँ पर देखिए अगला परीक्षा कब कब होगा। प्रथम सावधिक परीक्षा माह दिसंबर 2022 तथा द्वितीय सावधिक परीक्षा अप्रैल 2023 में आयोजित होगी। यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि प्रथम सावधिक फर्स्ट टर्म दिसंबर में होगा और सेकेंड टर्म अप्रैल 2023 में होगा, ठीक है। तो इसी का गुण आप लोगों को तैयारी करना है और आप लोगों का सिलेबस भी आ चुका है। फर्स्ट टर्म में जो चैप्टर है वो फर्स्ट टर्म में ही आएगा, सेकेंड टर्म वाला सेकेंड टर्म में ही आएगा। फिर देखिए अगला, दोनों सावधिक परीक्षा बहुविकल्पिक एमसीक्यू प्रश्नों एवं अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय एवं दीर्घ उत्तरीय मिश्रित प्रश्नों पर आधारित होगी। तो देखिए अब तक आप लोगों का पिछले बार फर्स्ट टर्म में सिर्फ एमसीक्यू पूछा गया था, इस बार फर्स्ट टर्म और सेकेंड टर्म एमसीक्यू रहेगा और साथ में लघुत्तरीय, अति लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी रहेगा। इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ को लेकर, तो अब क्लास 9 का भी इसी तरीके से आएगा, ठीक है। तो वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका क्वेश्चन पैटर्न कैसा रहेगा, ठीक है। क्लास टेंथ का रहेगा वो वीडियो में, लेकिन उसी तरीके से आप लोगों का भी क्वेश्चन पैटर्न रहेगा, तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। फिर देखिए अगला, दोनों परीक्षाओं के लिए अलग-अलग पाठ्यक्रम झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद JCERT द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, दोनों टर्म का अलग अलग सिलेबस आ चुका है, तदनुरूप परीक्षा आयोजित की जाएगी। आगे देखिए, दोनों परीक्षाओं में प्राप्त अंकों को समाहित कर वर्ग नवम की परीक्षा 2023 की परीक्षा फल का प्रकाशन किया जाएगा। फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म दोनों को जोड़कर आप लोगों का फाइनल रिजल्ट बनाया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए पंजीयन का डेट क्या क्या है। ऑनलाइन पंजीयन प्रपत्र एवं बैंक में शुल्क संबंधी चालान जमा करने की तिथि का निर्धारण निम्नवत है। यहाँ पर देखिए, विलंब शुल्क रहित, बिना विलंब शुल्क का एक अक्टूबर से चार नवंबर तक डेट है। काफ़ी ज़्यादा, पूरा एक महीने का समय आप लोगों को दिया जा रहा है। एक अक्टूबर, आज ही एक अक्टूबर है और फिर चार नवंबर तक जरूर करा लीजिएगा, ठीक है इसको। फिर देखिए, अगर लेट हो जाता है तो भी कर सकते हैं विलंब शुल्क के साथ, ठीक है, विलंब शुल्क सहित पाँच नवंबर से उन्नीस नवंबर तक फॉर्म भर सकते हैं आप। और चालान कटवाने का यहाँ पर देखिए बिना विलंब शुल्क के चार ग्यारह यानी कि चार नवंबर तक और विलंब शुल्क के साथ तो इक्कीस नवंबर तक आप चालान अपना कटवा सकते हैं। तो यही सब अपडेट है। नीचे यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं, जैसे कि चलिए इसको भी मैं पढ़ देता हूँ। नोट देखिए, दिनांक चार ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कि चार नवंबर दो हज़ार बाईस के बाद जनरेट होने वाले चालान विलंब शुल्क के साथ जनरेट होंगे। चार नवंबर के बाद अगर आप जनरेट कीजिएगा शुल्क तो वो विलंब शुल्क के साथ ऐड हो जाएगा। और नीचे जो भी है ये उच्च उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसलिए इसे मैं नहीं पढ़ रहा हूँ। आप लोग चाहे तो नीचे डिस्क्रिप्शन से पढ़ सकते हैं। वीडियो को एक बार हम लोग यहाँ पर समराइज कर लेते हैं। एक अक्टूबर से चार नवंबर तक आप लोगों का Registration होगा class 9 का जैक बोर्ड, और विलंब शुल्क के साथ पाँच से उन्नीस नवंबर तक होगा। और परीक्षा आप लोगों का फर्स्ट टर्म दिसंबर में, सेकेंड टर्म अप्रैल में होगा। और यहाँ पर फर्स्ट टर्म में देखिए एमसीक्यू भी आएगा, अति लघु उत्तरीय प्रश्न भी आएगा, लघु उत्तरीय प्रश्न भी प्रश्न भी आएगा, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी आएगा, ठीक है, फर्स्ट टर्म में। सेकेंड टर्म में भी इसी तरीके से है। और जो फर्स्ट टर्म है आप लोगों का ओ एम आर सीट पर लिया जाएगा, ठीक है। और बाकी जो यहाँ पर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है वो सादी उत्तर पुस्तिका पर लिया जाएगा। तो यही अपडेट। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और अभी तक आप मेरे चैनल को HDS TUTORIAL को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिए, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। Thank you for watching video, have a good day.